तमस्कार आपने रिच डाड पूर डाड किताब के बारे में जरूर सुना होगा ये बुग दुनिया भर में मशूर है और बेस्ट सेलर किताब है आप में से बहुत सारे लोगों ने हो सकता है इसे पढ़ा भी हो आम तोर पर कहा जाता है कि अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो इस किताब को जरूर पढ़े आपको बताते चलें कि लगभग 25 साल पहले अमेरिकन बिजनिसमैन रॉबर्ट कियो साकी ने इस किताब को लिखा था तब से लेकर आज तक इस बुक की पॉपिलारिटी में कमी नहीं देखी गई है बलकि अब तक इसकी 4 करोड से ज्यादा कॉपियां बिख चुकी है 1997 में लिखी गई ये किताब 100 देशों में 50 भाशाओं में मौचूथ है आज इस किताब की चर्चा हम क्यों कर रहे हैं ये अब आपको बताते हैं अगर आप भी अपनी जिंदगी में कुछ करना चाहते हैं आगे बढ़ना चाहते हैं पैसा कमाना चाहते हैं तो इस किताब में लिखी गई ऐसी 5 सीख हम आपको बताने वाले हैं जिन पर अमल करना आपके लिए फाइदे का सौधा साबित हो सकता है हम ये नहीं कहते हैं कि 100 फीसेदी आपको फाइदा होगा क्योंकि सबकी परिस्तितियां अलग होती है लेकिन हाँ इस किताब ने लाखों लोगों की जिन्दगियों को बदला है ऐसे में एक ट्राय तो आप भी कर ही सकते हैं क्या है वो पांच बड़ी सीख विस्तार से सुनिए चुनौतियों से ना भागे अपनी किताब में कियो साकी लिखते हैं कभी भी चुनौतियों से दूर नहीं भागना चाहिए चुनौतियों को हमेशा एक अबसर के तौर पर देखना चाहिए मिडल क्लास फैमिली में हमेशा सिखाये जाता है कि ये चीज हम अफॉर्ड नहीं कर सकते वो चीज हम नहीं खरीच सकते अमीर अपने बच्चों को सिखाते हैं कि अगर कोई चीज बहुत महंगी है तो वो उसे कैसे अफॉर्ड कर सकते हैं कमाने से ज्यादा ध्यान बचाने पर इस किताब में कमाने के साथ-साथ नेट वर्थ पर भी ध्यान देनी की बात कही गई है कियो साकी इस किताब में लिखते हैं कि उनके पिता पिएच्टी किये हुए थे किताब में उनको पूर डैड की तरह दिखाए गया है महिने के लास्ट में उनके पास ज्यादा पैसे नहीं बचते थे वही उनके दोस्त के पिता जो कि किताब में रिच डैड है Middle class परिवार अपने बच्चों को रिस्क लेने के लिए कम ही इजासत देते हैं खासकर तब जब वो पैसे से जुड़ा हो लेकिन अमीर लोग रिस्क लेने के लिए बच्चों को तयार रखते हैं कियोसाकी कहते हैं कि अगर आपको अमीर बनना है तो रिस्क लेना सीखना चाहिए खुद के लिए काम करना जरूरी इस किताब में कियोसाकी कहते हैं कि आप अगर अपना पूरा जीवन दूसरों की नौकरी करने में बिता देते हैं तो आप wealth create नहीं कर पाएंगे एक आदमी नौकरी करके जितना पैसा एक महीने में कमाता है महीने के आखर में उसके पास बहुत कम पैसा बचता है जबकि जो business करता है वो एक महीने में कई गुना मुनाफ़ा कमाने का माददा रखता है Finance के बारे में हो जानकारी इस किताब में लिखा गया है कि personal finance के बारे में चार बाते तो कम सकम आपको पता ही होनी चाहिए इन में basic accounting, investing, financial markets और tax शामिल है कई बार ये देखा जाता है कि अमीर से अमीर शक्स अपना पैसा गवाता चला जाता है और ऐसा सिर्फ इसलिए होता है क्योंकि उसको financial education नहीं होती है हो सकता है आपके परिस्तिती अलग हो लेकिन अगर आपकी स्तिती ठीक है तो आप इन पांच सीखो पर काम करना शुरू कर दीजिए और हाँ कोई जानकारी कैसी लगे कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिए